दोस्तों जीएसटी प्राइसेस हाइक हो चुके हैं, डॉलर का रेट बहुत फ्लक्चुएट हो रहा है और इसके वजह से स्मार्टफोन के प्राइसेस जो है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं। पहले जो Redmi Note series था वो दस हज़ार से शुरू होता था, लेकिन Redmi Note 9 अभी जो लॉन्च हुआ है वो बारह हज़ार का आता है और दस हज़ार में अभी Redmi 9 Prime मिल रहा है। अगर उसके बारे में आपको वीडियोस देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, उसका कंटेंट जो है वो भी बहुत जल्दी आ रहा है। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं Redmi Note 9 के बारे में। क्या आपका अगर बजट है बारह हज़ार रुपये, क्या आपको Redmi Note 9 लेना चाहिए या नहीं, उसी के बारे में हम इस वीडियो में आज बात करने वाले हैं। techpp dot com के एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है सुमुख और चलिए आपको बताते हैं क्या आपको Redmi Note 9 खरीदना चाहिए या नहीं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल वाला सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए। एज यूजुअल सबसे पहले बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन के बारे में। Redmi Note 9 में हमें प्लास्टिक का फ्रेम और बैक मिल जाता है जो ग्रेडियंट कलर के साथ में आता है। काफी बेसिक डिजाइन दिया गया है, फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया है पीछे के साइड पे जो काफी रिस्पॉन्सिव है और फास्ट भी है। डेडिकेटेड सिम स्लॉट्स मिल जाते हैं हमें, यूएसबी टाइप सी का पोर्ट है और हेडफोन जैक भी दिया गया है। और Redmi Note 9 जो है वो P two I nano coating के साथ में आता है, यानी कि ये स्प्लैश रेजिस्टेंट भी है, जो इस प्राइस पॉइंट के लिए एक अच्छी बात है। Display की बात करें तो आईपीएस एलसीडी Display मिल जाता है हमें पंच होल कटआउट के साथ और ये फुल एचडी रेजोल्यूशन का Display है। और जो कलर्स है इस Display पे वो हमें काफ़ी अच्छा लगा है। आउटडोर ब्राइटनेस थोड़ा बेटर हो सकता था, लेकिन मोस्ट सिनेरियोज में आपको ये Display काफ़ी अच्छा लगने वाला है। पंच होल जो है उसके वजह से थोड़ा मॉडर्न लुक मिल जाता है इस फोन में। 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, इस प्राइस पॉइंट पे आपको यही मिलने वाला है, ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। और जो टच रिस्पॉन्स जो है इस Display का वो हमें काफ़ी अच्छा लगा है। अब परफॉर्मेंस की बात करते हैं और यहाँ पे इस फोन में हमें Helio G85 chipset मिल जाता है MediaTek के तरफ से। जी जो है वो गेमिंग के लिए होता है, खैर गेमिंग के बारे में तो बात करेंगे ही, लेकिन डे टू डे परफॉर्मेंस आपको काफ़ी स्मूथ मिल जाता है इस फ़ोन पे। अगर आप ऐप्स लॉन्च कर रहे हैं या फिर स्विच कर रहे हैं, उसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है इस फ़ोन पे। कभी-कभी यूआई में हमने थोड़े बहुत लैग्स देखे, लेकिन वो शायद MIUI के ऑप्टिमाइजेशन की वजह से हो सकते हैं, ना कि चिपसेट के वजह से। MIUI की बात कर ही रहे हैं तो हमें MIUI 12 का अपडेट मिल गया है Redmi Note 9 पे और ये काफ़ी अच्छा लगता है इस फ़ोन पे यूज़ करने को। नए एनिमेशंस है, एक नया ओवरऑल यूआई है, कंट्रोल सेंटर मिल जाता है एडिशनली, और यूजुअल आपके जो MIUI के फीचर्स है, app clone, game space etcetera वो सब मिल ही जाते हैं। और जो लोग जानना चाहते हैं कि इसमें क्लीन मास्टर है कि नहीं, तो जब MIUI 11 पे ये फ़ोन था तब क्लीन मास्टर नहीं था क्लीनर ऐप में, जो डेफिनेशंस होता है उसमें। लेकिन MIUI 12 अपडेट के बाद क्लीनर ऐप में क्लीन मास्टर का डेफिनेशन मिल जाता है, लेकिन ये अपडेट के साथ हट जाना चाहिए क्योंकि Xiaomi ने खुद एक स्टेटमेंट दिया था कि ये क्लीन मास्टर का जो डेफिनेशन है वो निकाल रहे हैं क्लीनर ऐप से। तो अभी अपडेट आ सकता है कुछ ही दिनों में और ये क्लीन मास्टर जो है MIUI 12 से भी हट जाएगा। जो बेस वेरिएंट है इसका तीन जीबी रैम के साथ आता है, sixty four G B E M M C storage है।
और अब बात करते हैं PUBG के बारे में। तो PUBG gameplay हमने सोचा था कि इस फ़ोन पे काफ़ी स्मूथ और अच्छा होने वाला है क्योंकि ये गेमिंग ओरिएंटेड चिपसेट है और जो MediaTek G90 है उस पर गेमिंग बहुत ही अच्छा है। लेकिन जो PUBG है वो एक तो स्मूथ प्लस अल्ट्रा पे चलता है 40 FPS जिसका फ्रेम रेट कैप है। लेकिन इस फ़ोन पे थोड़े बहुत लैग्स हमने देखे PUBG खेलते वक्त। आपको बहुत ही अल्ट्रा स्मूथ एक्सपीरियंस तो नहीं मिलेगा, ठीक है गेमिंग के लिए, मतलब आप खेल तो सकते हैं गेम आराम से, लेकिन बहुत ही स्मूथ नहीं है। कुछ फ्रेम ड्रॉप्स या फिर कुछ लैग आपको देखने को मिलेगा। ये शायद ऑप्टिमाइजेशन की वजह से है और कुछ अपडेट्स के साथ ये बेटर हो सकता है। ओवरऑल परफॉर्मेंस में हम कहेंगे कि अगर आप एक गेमर नहीं हैं तो Redmi Note 9 जो है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। पीछे के साइड पे हमें चार Cameras मिल जाता है, 48 megapixel primary, 8 megapixel ultra wide और बाकी के दो डेप्थ है और मैक्रो है, जो भी है आप उसको यूज़ भी नहीं करने वाले। जो प्राइमरी कैमरा है उसका इमेज आउटपुट काफ़ी हद तक ठीक है। जो प्राइमरी 48 मेगापिक्सल कैमरा है उसका कलर रिप्रोडक्शन अच्छा है। अगर आपको कॉन्ट्रास्टी लुक पसंद है फोटोज़ में तो आपको ये अच्छा लगने वाला है। डिटेल्स बेटर हो सकते थे, HDR भी ठीक ही है, थोड़ा जो शैडोज है वो बेटर हो सकते थे, बट इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी ठीक ठाक कैमरा मिल जाता है। Xiaomi updates के साथ इसे ठीक कर सकते हैं, तो प्लीज़ अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो कैमरा को और बेटर कर सकते हैं अपडेट्स के साथ। MIUI 12 पे देखते हैं क्या ये होता है कि नहीं। लो लाइट में वही मामला है, नाइट मोड मिल जाता है हमें, जिसकी वजह से लाइट अच्छे से आ जाती है फोटो पे, लेकिन डिटेल्स उतने कुछ खास नहीं है। अल्ट्रा वाइड कैमरा भी 8 मेगापिक्सल का है, तो आप डिटेल समझ ही सकते हैं, उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन अच्छा आपको और एक पर्सपेक्टिव मिल जाता है। 13 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर हमें मिल जाता है फ्रंट के पंच होल में, और इसमें जो स्किन टोन्स है वो उतना अच्छा नहीं लगा है हमें। पोर्ट्रेट मोड में जो एज डिटेक्शन है वो काफ़ी अच्छा है, लेकिन ओवरऑल सेल्फी में डायनामिक रेंज भी जो है वो इतना कुछ खास नहीं है। तो कैमरा इस फोन में हम बोलेंगे प्राइस पॉइंट के हिसाब से ठीक ठाक है, अबव एवरेज है, बहुत ही अच्छा नहीं है। आखिर में बैटरी हमें मिल जाता है 5020 एम ए एच का, जो इस फ़ोन का एक हाईलाइट है। आप आराम से एक दिन हैवी यूजेज पे भी इस फ़ोन को चला सकते हो। सात से आठ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम आपको आराम से मिल जाएगा इस फ़ोन पे। साथ में बॉक्स में आपको 22.5 वाट का चार्जर मिल जाता है, लेकिन ये फ़ोन जो है अभी 18 वाट पे कैप्ड है। Xiaomi कुछ इंटरनल टेस्टिंग कर रहे हैं, जिसके बाद 22.5 वाट का चार्जिंग स्पीड अनलॉक हो जाएगा, जिसके बाद आप और ज़्यादा फास्ट इस फोन को चार्ज कर सकते हैं। अभी के लिए ये फोन दो घंटे और 10 मिनट लेता है फुल चार्ज होने को। तो ओवरऑल जो अभी तक हमने बात किया है उसको समराइज करना होगा तो हम बोलेंगे कि अगर आपको एक डिसेंट परफॉर्मिंग फ़ोन चाहिए जिसका Display अच्छा हो, अगर आप बहुत ज़्यादा कंटेंट देखते हैं, वीडियोस देखते हैं, मूवीज़ देखते हैं अपने फ़ोन पे, तो आपको Redmi Note 9 का Display अच्छा लगने वाला है। Cameras एवरेज है। अगर आपको अच्छी Battery Life चाहिए तो आप Redmi Note 9 को ले सकते हैं। इसका कॉम्पिटिटर है इसी प्राइस पॉइंट पे Realme Narzo 10, और उसमें जो Display है वो 720p मिल जाता है और वो नॉच के साथ आता है, पंच होल कटआउट नहीं है।
उसका प्रोसेसर हीलियो जी एटी है, तो इस Redmi Note 9 में G85 मिल जाता है जो बेटर है G80 से। लेकिन Realme Narzo 10 के बेस वेरिएंट में ज़्यादा रैम और स्टोरेज मिलता है compare to Redmi Note 9। और आपको अगर Realme UI ज़्यादा पसंद है MIUI से तो आप वो चूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम बोलेंगे Display रेजोल्यूशन उसका सिर्फ 720p है और Redmi Note 9 पे 1080p है, तो ये ज़्यादा बेटर है। एटलीस्ट बेस्ड ऑन सिर्फ Display के हिसाब से ही हम बोलेंगे कि आप Redmi Note 9 को पिक करें than compare to the Realme Narzo 10। आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। हमने एक महीना यूज़ करके फ़ोन को ये वीडियो बनाया ताकि एक अच्छा इंसाइट मिल सके। तभी भी आपके कोई भी क्वेश्चंस है Redmi Note 9 के बारे में तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।